एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपके एजुकेटर Neha Saini। आज हम आपका टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं mass percentage के बारे में कि कैसे हम mass percentage निकालते हैं किसी भी solution की। जैसे कि आपको पता है solution हम काफ़ी टाइम से पढ़ते भी आ रहे हैं, बचपन से ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो solution क्या होता है? Solution is the mixture of two or more substances in which proportional of their constituent can be varied and certain limits, ठीक है। देखो solution का मीनिंग होता है कि दो कंपोनेंट्स का मिक्सचर या दो या दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स का मिक्सचर। मेनली अगर हम सॉल्वेंट solution देखते हैं तो solution के अंदर हमें दो चीज़ याद आती है सबसे पहले, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, ठीक है। ये सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट क्या है आपका? solution है। ओके, solution में सॉल्यूट क्या होता है? जो कि स्मॉल अमाउंट में आपका प्रेजेंट है वो क्या आपका सॉल्यूट है, जो कि हाई अमाउंट में प्रेजेंट है वो आपका सॉल्वेंट है, और इन दोनों को मिला के जो बनता है, ठीक है, वो क्या है आपका solution है। तो अब देख लेते हैं कि कैसे हम mass percentage निकालते हैं किसी भी solution की। देखो बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि कंसंट्रेशन ऑफ solution निकालने के लिए आपको क्या करना होता है, amount of solute by amount of solvent या फिर solution, ठीक है। ये होता है आपका कंसंट्रेशन निकालने के लिए किसी भी solution की। अब यहाँ पे निकालनी है आपको mass percentage, ठीक है, यानी कि हम यहाँ पे बात करेंगे मास की। So mass of solute by mass of solution, ठीक है। ये क्या आपका मास की तो बात हो गई, लेकिन यहाँ पे बोला गया परसेंटेज, तो किसी की भी परसेंटेज निकालते हैं तो इंटू हंड्रेड कर दीजिए, बहुत सिंपल है, ठीक है। फॉर्मूला आपका तैयार हो चुका है mass percentage निकालने के लिए। तो mass percentage of a solution equal to mass of solute upon mass of solution into hundred. अब इसके थ्रू ये एक एग्जाम्पल आपको मैं पहले करके दिखाऊंगी, इसके बाद ही आपको समझ में आएगा कि कैसे हम mass percentage निकाल रहे हैं किसी भी solution की। तो चलिए देख लेते हैं एक एग्जाम्पल। तो क्वेश्चन आपका, a solution contain 60 gram of common salt in 340 gram of water, calculate concentration of solution. अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे यार ये तो कंसंट्रेशन ऑफ solution दिया गया है और मैम पढ़ा रही है mass percentage, क्या है ये, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। देखो क्वेश्चन पे ध्यान दो, क्या दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, बहुत साफ-साफ लफ्ज़ों में कहा गया है कि आपकी वैल्यू किसके अंदर है, ग्राम के अंदर है भाई, ग्राम के अंदर, ठीक है। तो ग्राम के अंदर दी गई है तो किसके बारे में बात की गई है, मास के बारे में, ठीक है। तो आपको कंसंट्रेशन किस टर्म में निकालनी है, मास के टर्म्स में आपको कंसंट्रेशन निकालनी है। तो उसके लिए फॉर्मूला भी कौन सा लगेगा भाई, mass of solute by mass of solution, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला लगेगा। ठीक है, अब इस फॉर्मूले में क्या दिया गया है ये आप समझ लीजिए। आपको निकालनी क्या है, कंसंट्रेशन निकालनी है। ठीक है, कंसंट्रेशन निकालनी है तो सबसे पहले हम कंसंट्रेशन ही निकाल लेते हैं भाई। देखो सबसे पहले आपको मास ऑफ सॉल्यूट दिया गया है, ठीक है, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है आपको 60 ग्राम दिया गया है। उसके बाद आपको बोला गया है फॉर्मूले के अंदर मास ऑफ solution. अब कुछ बच्चे जो बहुत ज़्यादा होशियार हैं, ठीक है, या बड़े ही चालाक बच्चे हैं, वो फटाफट क्या करेंगे 340 और वैल्यू निकाल के ये लो मैम आंसर, ठीक है, पर ऐसा नहीं होने वाला है बच्चों। यहाँ पे आपको 340 ग्राम सिर्फ सॉल्वेंट नहीं है आपका solution. Solution क्या होता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, ओके। तो सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट क्या करेंगे आप, 340 प्लस 60 यानी कि 400 ग्राम आपका क्या है, solution है। तो वैल्यू कैसे निकलेगी, 60 बाय 400 ग्राम, ठीक है। और mass percentage या concentration in terms of mass अगर आप निकाल रहे हो तो इनटू क्या करना पड़ेगा आपको, 100, ओके। जैसे ही आप इसको इनटू करोगे 100 से, वैल्यू क्या आएगी आपकी, 15%, ठीक है, 15% आपकी वैल्यू आ गई है। अब अब इस 15% को आप किस तरह से देख सकते हो, देखो ये जो आपकी 15% है, आपने सुना होगा 15, अ, gram in 100 gram of solution, यानी कि जो आपका 15 ग्राम है सोल्ट वो ईच 100 ग्राम ऑफ solution के अंदर है, ठीक है। इसमें पूछा क्या गया था, इस solution contain 60 gram of common salt इतने वाटर के अंदर, तो कैलकुलेट कीजिए कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन आपकी आई है 15%। 15% का मीनिंग क्या होता है ये समझने की बात है। 15% यानी कि 15 gram of salt in each 100 gram of solution, यानी कि 15 ग्राम नमक जो है 100 ग्राम solution के अंदर है, ठीक है। इस तरह से आपका प्रेजेंटेशन किया जाता है केमिस्ट्री के अंदर। mass percentage हो या कोई भी आपकी कंसंट्रेशन अगर आपको शो की गई है परसेंटेज के अंदर, तो आपको उसको कैसे लिखना है, इस तरह से लिखना है अगर आपसे कोई पूछे, वरना आप सिर्फ परसेंटेज के अंदर आंसर निकाल के अपना काम ख़त्म कीजिए, ठीक है। अगर वो आपसे कहे कि भाई आपको यहाँ पे लिखना है कि कितना आपका अमाउंट आया कितने ग्राम के अंदर, तब आप लिखना। अगर आपसे कोई पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए। सिर्फ एक जनरल नॉलेज की बात थी कि कैसे हम इसको कंसंट्रेशन की टर्म्स में लिखेंगे, ठीक है। तो यही क्वेश्चन आपका यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए लेसन के साथ। आज का आपका टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है, जिसमें आज हमने सीखा how to calculate mass percentage of a solution. So thank you to all. और नए नए टॉपिक्स मुझे सजेस्ट कीजिए कि आपको कौन कौन से टॉपिक्स पे न्यू वीडियो चाहिए। और मैंने एक पॉल भी लगाया था कि nine, nine tenth eleven twelfth आपको किस क्लास के लिए कोर्स चाहिए, ठीक है। तो कंप्लीट कोर्स अगर आपको चाहिए तो आपको उस पोल के अंदर जाके मैसेज करना है या फिर उसको नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जो ऑप्शंस हैं वहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो जिसकी जितने ज़्यादा वोट होंगे उसी के बेसिस पे न्यू कोर्स बनेगा, ठीक है। दो चार वोट से काम नहीं चलने वाला है, भर भर के वोट कीजिए उस पर, तब जाके आपका काम बनेगा और आपको नया कोर्स प्रोवाइड किया जाएगा related to science. Ninth and tenth के लिए पूरी complete science and eleventh and twelfth अगर आप वहाँ पे सिलेक्ट करते हो तो उसमें सिर्फ बायोलॉजी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you to all. और चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks for watching.